नारायन नारायना किल गुरो भगवन नमस्ते नामा पिते चा मधुरं मधुरं स्वरूपं कर्मा पिते चा मधुरं मधुरा स्मृतिष्य बुद्धिं प्रबोधय प्रभो मधुबोध शक्तिं विद्धियां प्रयाच्य परमां परिभावयामि नारायन आखिल गुरो भगवन नमस्ते शिवायनमा शिवलिंगायनमा नारायन ननु उच्छेदा विदान मेतत अंतिम पेराग्राप वस पांसु सत्रा पिष्ठ ब्रहमसूत्र एते भ्यो भूते भ्यो समुथ्था यतान्य वानु विनस्यति न प्रेत्य संग्यास्ति इति कथमेतत अभेदा विधानम उच्छेदा विधान को अभेदा अभेदा विधान कैसे कह दिया उच्छेद का नाम अभेद तो नहीं हो सकता अभिधान कारत है संग्या दिधार ने कुप्रिशाद दो चार वारा की गाथा है याग्यवल क्या महरसिने अपनी धर्म पत्नी मैत्रे को आत्म तत्यु का उपदेश दिया उपदेश सुन्ने के बाद उनकी पत्नी मैत्रे ही ने कहा देहिंद्री प्राणांत करण से उत्थान की दशा में आत्म तत्व का उच्छेद ही सिद्ध होता है आत्म तत्व शेष रहता है ऐसा तो समझ में नहीं आता आप तो आत्मा को सर्वोत्रिष्ट परमभाव रूप सिद्ध कर दे चले थे लेकिन जिस जंग से आपने आत्म तत्व का प्रिच्छपादन किया उससे तो लगता है कि मेरे मन में मोह का ही आधान हो रहा है अर्जुन ने भी वगवान से कह दिया था बुद्धि मोहय सिव में इव लगा दिया आपने जो कहा है उससे तो मेरी बुद्धी ही मानो आप में मोहिस्सी कर रहे हैं इस पर यागिवल्क जी ने कहा कि न प्रेट्य संग्यास्ति प्रेट्यकार्थ होता है विशेश विशेश भाव का अपकर्स हो जाने पर अपनोदन हो जाने पर निरसन या अपलाप हो जाने पर सामानी रूप से विशेश की अवस्थिती का नाम उसके अस्थित्व का विलोप नहीं है आधनिक विज्ञान वाले क्या कहेंगे मेटर के नाइदर भी क्रियेटेड नौर डिश्ट्वाइड किसी भी पदार्थ का निरवाधिक नाश नहीं होता जिस रूप में पदार्थ दिखता है उससे सूक्ष रूप में कारण रूप में जाकर पदार्थ अवसिष्ट हो जाता है एक कटोरा में कपूर लीजिए जला दीजिए बहुत दुतों कहेंगे कपूर का सर्वतो भाविननास हो गया लेकिन बस तो स्थिती है एक तो काला दब्बा का तोरी पर जाएगा का तोरी में भूतानि व्यक्त में ध्यानि वारत अव्यक्त निजनान येवा तत्र का परिदेवना ना सतो विद्यते वावो ना भावो विद्यते सता इन तत्यों को आधनिक वईग्यानि कहते हैं That does not matter, can neither be created nor destroyed. पादार्थ की आकस्मिकी उत्पत्ती नहीं होती, all of sudden कोई पादार्थ उत्पऑन नहीं होता किसी भी पादार्थ का निरनवय निरवधिक नासि नहीं होता उत्पत्ती के पूरवी पादार्थ का अस्तित्त रहता है जिसको हम नास कहते हैं उसके बाद भी पदार्थ का अस्तितुशेश रहता है अव्यक्त की व्यक्त भावापत्ती और व्यक्त की अव्यक्त भावापत्ती का क्रम चलता रहता है किसी शैली में यागिवल की जी ने कहा मैंने तो सत्य ही कहा तुभारे मन में वो ब्यर्थ ही हो रहा है विशेश भाव का कर्शन कर लेने पर देहनली प्राणांता करण में तादात्म्या पत्ती का निरसन कर लेने पर ऐसा लगता है कि मानो विज्ञाता का विलोप हो गया विशेश विज्ञान का विलोप होने पर भी चित सामान्य तो शेश रहता ही है बहुत उदारन दिया कल परसो नेत्र के योग से हम द्रश्टा माने जाते हैं अब नेत्र का अपलाप कर लें तो द्रश्टा तो हम नहीं रह जाते हैं द्रश्टा संग्या हमारी समाप्त हो जाती है अब शोत्र में तादात्प्यां पत्ती होने पर शोत्री शोता संग्या तो द्रश्टा का नास तो नहीं हुआ द्रश्टा जो पहले नेत्र के योग से द्रश्टा माना गया शोत्र के योग से वही सोता हो गया मती के योग से वही मनता हो गया, बुद्धी के योग से वही बोद्धा हो गया, अन्ता करन के योग से वही ग्याता या विज्याता हो गया, इस प्रकार से, पाउं में तादात्मियां पत्ति से वही गनता हो गया, और भोग में तादात्मियां पत्ति से वही भोगता हो गया इस प्रकार विशेष एक विशेष भाव का त्याग करके जीव दुशे विशेष भाव को प्राप्त करता है ततत समस्थान भूत या देहनी प्राण अंतहकरण में तादात्म पत्ती की दशाद लेकिन सभी भी शेष भाव का दिशन कर दें ना देह के योग से ना हिंदी के योग से ना प्राण के योग से ना अंतहकरण के योग से आत्मा की स्फूर्ती हो तो भी आत्म तत्त चित सामानी के रूप में शेष रहता है विज्ञात्रित उसका विलुप्त हो जाने पर भी विज्ञान के रूप में तो वचित्धातु शेष रहता ही है यहां भी प्राय इसलिए मैंने कहा था रहा भी ना जाए साहा भी ना जाए अभी प्राय क्या है रहा भी ना जाए साहा भी ना जाए विशेष भाव का त्याग कर देने पर सामानी रूप से जो आत्मा का अस्तिक्व सिद्ध होता है उसमें आवाव बुद्धी बन जाती है इसलिए बहुत धोने नहिरात में वाद शून्यवाद को च्छापित कर दिय और उपाजी के योग से अभिव्यन्यक समस्थान के योग से जब विशेष रूप में आत्मा के अभिव्यक्ति होती है तब तत्त बुद्धी बिलुप्तोने लगती है समसारी सरीखा आत्म तर्ट्व सिद्धोने लगता है इधर आये तो समसारी उधर गए थो शून्य कि समस्थार व्यक्ति दर्पन ऐसे रख है दर्पन के योग से मुख प्रत्फलित होगा दर्पन को यो कर दें तो दर्पन के योग से प्रत्फलित मुख कहां चला गया मुख होकर ही सेश रह गया दर्पन के योग से प्रत्फलित मुख दर्पन के आउंध देने पर आजकल तो दोनों और से भी देख सकते हैं ऐसे दर्पन को सम्मुख ना रहने ज़े हटा दें इस सब क्या हुआ मुख तो शेष रह जाएगा तो वही फरुखा बाद की कथा है एक माता थी एक लवता बेटा था बच्चों के साथ वही पढ़ने जाता था एक लवते बेटे को बहुत चिराते हैं लोग, प्राय है, आपको चिराते होंगे पहले, एक लवते बेटे को लोग बहुत चिराते हैं, बहुत लार प्यार से जो पलता है, एक लवता बेटा, तो साथी लोग उसको बहुत चिराते हैं, फरुखावादी कहा बता है, तेरा कान काटके ले गया कोवा, तो बच्चा रोने लगे, मा से आके कहा कि ऐसा ऐसा चिराते हैं, तो मा ने सिखा दिया एक मंत, पक्रे हैं, पक्रे हैं, काटके नहीं ले गया है, अभी है, ऐसे ही, विशेष भावा पत्ति न रहने पर भी, सामानी रुप से हमशेष हैं, तो विज्ञान को विज्ञाता होने में कितना विलंब, उपाधी सामने लाके रख दीजे, विज्ञान विज्ञाता हो जाता है, और विज्ञाता को विज्ञान होने में कितना विलंब, उपाधी, देहन्री प्राणाम्त्यकर्णू, विशेष संस्थान का अपनोदन करने विज्ञाता विज्ञान के रूप में शेस रहता है यही कहा ननु उच्छेदा विधानम एतत एते ब्यो भूते ब्या समुथायता नेवानु विनश्यती न प्रेत्य संग्यास्ती इती कथम एतत अभेदा विधानम अभेदा विधान माने अभेद संग्या इसको कैसे कहेंगे तो उच्छेद है विदाशा विधान अभिधान माने संग्या अभिधान माने नाम अभिधान माने संग्या कल्वी काता अभिधेय माने नामी अभिधान माने नाम अभिधान माने संग्या यहां संग्या शब्द का सुती ने प्रयोग किया ना प्रेट्य संग्यास्ति विरिदान्यत 2-4 वारब संग्या का लोप होता है संग्या जिसकी है उसका लोप नहीं होता वेदान्तियों को परंपरा से अगर वेदान्त का दियन नहों बहुत ही बवंदर मचाते स्वयम अज्यानी बनकर ज्यानी होने के नाम पर आरों का बनता डार करते संग्या का विलोप होता है वो समझते हैं जिसकी संग्या है उसी का विलोप हो गया प्रत्य सन्या माने सामान्य भावसेशेश रहने पर भी विशेश भावापत्ती जो थी विशेश सन्या जो थी उसका विलोप हो गया ऐसा इसलिए अभेदा भी धान है उसकी ब्रह्मु से एक रूपता का निरूपन किया गया है जो विशेस रूप में परलक्षित था वही अब सामानी रूप में शेस रह गया मतलब उस विशेस का सर्वता उच्छे नहीं हुआ वह सामानी रूप में शेष रह गया यह नहीं सा दोसा है यह कोई दोस नहीं है विशेष विज्ञान विशेष विज्ञान के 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 विश ना सो जाने पर भी सामानी रूप से तो अस्तितु शेश रहता है अब विशेश पर यंत ही जब व्यक्ति की महत्ट बुद्धी होती है तो विशेश का अपनोदन हो जाने पर वो नहीं समझता कि सामानी रूप से मैं शेश रह गया नात्म उच्छेदा अभिप्रायम आत्मा के उच्छेद के अभिप्राय से यह कथन नहीं है विशेश का निरसन अपनो दन हो जाने पर सामानी रूप से तो आत्म तत्व शेश रहता ही है जैसे तरंग बुदबुद फेन का विलोप हो जाए तो जल रूप से तो इनका शेश रहना संभग है मिट्टी से बने हुए घर्ट कुलर सकोरे का विलोप हो जाए तो मिट्टी के रूप में तो शेश रहेंगे एक बावा गोम रहे थे समझ गए बैदिख जी गंगा के तर्ट पर एक भक्त ने का महराज रात्री का समय आने वाला है हमारे घर को कितार्च करें दीपावली के आसपास का समय था प्रसादपा में रमते राम फिर कल भाव हो तो रुकिएगा ने तो चल दीजिएगा आप पुरुष ने समया कि संत क्या भक्त है लगता है कि वाणी में चल कपट नहीं है संत चल परे एक कबरे में ठेहरा दिया बगल वाले कमरे में चार पांच बच्चे थे में बाबा खाऊंगी एक बच्चा बोली छोटी बच्ची नहीं नहीं में खाऊंगा अब भाई बहन सब जगर्णे लगे उन्होंने का कि आतों बली कि तैयारी हो रही है इसो वो बच्चे समझ गया है जिए इसका बाप जो ले आया ने पकर करके वो भग्रे कसाई कहां के हत्यारा कहां के अरे राम हम ब्रामन सन्यासी हम को मारने की योजना क्या हो गया मरास्ची ओ भगणे जग सेटों बच्चे लग क्या बात कर आये मरा जाई जीपावली का अब सर पर खान का बच्च जो बाबा सा बनाओ, आपने उने का इसको लेकर बच्चे जगर रहें, आप चिंता बत कीजिए, हम भगवान के भक्त हैं, हम आपकी बली नहीं देंगे, वो गया न, बाबा में खाऊंगी, ओके ता बाबा में खाऊंगा, बाबा क् निखला, खान का, खान का जो बाबा होगा या बिच्चू, कोई कहें बिच्चू में खाऊंगी, कोई कहें बिच्चू में खाऊंगा, वो बिच्चू क्या है, सरकरा ही बिच्चू क्या कार में है, और बाबा क्या कार में भी है, इसी प्रकार से, विशेष का अपनोदन हो कुंडलादी आवुसणों का भिलोप हो जाने पर भी सुवण दातु के रुप में से सहते हैं। इसलिए एक होता है व्यक्त गीता का आठमाध्य है एक होता है व्यक्त एक होता है अव्यक्त एक होता अक्षर या सनातन अव्यक्त तीन प्रक्रिति है अव्यक्त प्रपंच है व्यक्त परभात्म है सनातन अव्यक्त प्रक्रिति है गीता का आठमाध्या, गीता प्रेस्ते जो मूल गीता प्रकासित है, वो भास्ति के अनुरूप आठमे अध्याय में एक श्लोक नहीं है, वहां मूल है, तो भास्ति के अनुसार, एक है व्यक्त, दूसरा है अव्यक्त, तीसरा है व्यक्ता व्यक्त से अतित, अव्यक्त से व्यक्त, व्यक्त से अव्यक्त, परम्तर्ट्व है सनातन अव्यक्त, ब्रह्म है सनातन अव्यक्त, माया है अव्यक्त, प्रपंच है माया का परणाम व्यक्त, व्यक्त, अव्यक्त, व्यक्त, व्यक्त, व्यक्त की अव्यक्त भावापत्ती, अव्यक्त की व्यक्त भावापत्ति का क्रम चलता है, कूटस्थ सत्य भगवार्ण शंक्रेचर कूटस्थ नित्य, कूटस्थ शब्द का बहुत प्रयोग करते हैं, वो क्या है, वो अव्यक्त ही अव्यक्त है, न अव्यक्त है, न अव्यक्त, तो व्यक्त की अव्यक्त भावापत्ति, अव्यक्त की जो आतीत है उसकी अडोल अव्यक्त स्थिति, वो यहां पर दो ही कक्षा में वस्तु को निप्ता दिया, एक है अव्यक्त, एक है अव्यक्त, एक है विशेश, दूसरा है सामान, अब विशेश के ही दो भेग कर लेगे प्रक्रिति सामानी है या विशेश ब्रह्म की अपेक्षा विशेश प्रपंच की अपेक्षा सामानी बीज की चीज़ है तो दोनों विशेश मतलब क्या हुआ जीव भावापति इश्वर भावापति कारीयो पादिक दिव भावापत्ती विशेष है आप गीता से इस प्रसंग को मिला दिया अत्रेवमा भगवन ममुहन पेट्य संग्यास्ति इती परियन युझ्या स्वयमेव सुत्यार्थांतरस्यदर्शित्वात नवा अरे हम वहम भवीमी अविनासिवा अरे आयमात्मा अनुछित्यधर्मा मात्रा संसर्गस्त्वस्यभवति इती अब कहते हैं याग्यवल कि जिने अपनी पत्नी मेट्रेई को समझाया अब्यक्त प्रकृति का कारी है और अब्यक्त क्या है कहां पर कहां पर नहीं यहां है देकि दिम है वो श्याहिद पुराना ग्रंट हो जाने से लगागा क्या कह रहे है प्रकृति व्यक्त है या व्यक्त यह पूछ रहे है क्या पूछ रहे है प्रकृति के बाद अब्यक्त है प्रकृति के बाद अब्यक्त है प्रकृति के बाद अब्यक्त कहां आया है आपको जो दस्ता है उसी को सिद्ध कर दिया जाए आज क्या है प्रकृति व्यक्त है या प्रकृति का कार्य व्यक्त है क्या है कहिने में कटना भी विशेश भावापति का नाम है अभी व्यक्ति अईसा तो प्रकृति क्या है प्रित्वी जल तेज आपको गणित की जिश्टि से बता लए प्रित्वी कि अपेग्चा निर्विशेश जल है या नहीं प्रित्वे में कितनी विशेशत आए जल में स्वभाव से गंध नहीं है निरगंध है चार विशिष्ट तेज में शब्दिस्पर्स रूप और वायों में शब्दिस्पर्स आकास में शब्द अब आकास का कारण जो है वो प्रक्रिती है वे दानते उसमें शब्द भी व्यक्त नहीं तो प्रित्वी के अपेक्षा जल जल के अपेक्षा थेज थेज के अपेक्षा वायू वायू के अपेक्षा आकास ये निर्विशेश हैं ये नहीं ये व्यक्त में इतने प्रभेद हो लेकिन व्यक्त में भी क्या है तार्तम में है लेकिन आकास कि अप एक शावी निर्विशेस कौन है प्रकृति क्योंकि अब दो चीज होती है एक से एक घटा देंगे जो क्या होगा शुन्य होगा आकास में कितना गुण है एक उस एक गुण सब दिना में गुण का भी आप फरन कर लेंगे तो कौन कितना गुण रह जाएगा सुन्य कोई गुण नहीं रहेगा एक है गणिच का विज्ञान एक है क्रिसी का विज्ञान क्रिसी पर भी मेरा एक ग्रण्थ लटका हुआ है दो सो पेज हो गया है मेरे खाल में तब दो सो असी पेज हुआ है पता नियुक दो सो पेज हुआ है क्रिसी दर्शन नामा चार सो पांच सो पिष्ट में लिखना है, कब नंबर आता है कुछ नहीं कह सकता, आही जाएगा जो अधा लिखाया है तो, अब जो है, बीज जो होता है उसमें क्या होता है, बीज आवस्था जो होती है, उसमें एक की बीज आवस्था, ता नाम फिर क्या होता है, प्रिथभीघ्ध में डाल दिया बीज, डाल दिया ना, बीज में अंकुल संशर्ग प्राप्त होने हैं पर, वो बीज में जितनी चीजें सन्नेत हैं कालांता में व्यक्त हो जाती है। एक की बीजा वस्था का नाम प्रकृति और एक भी गुणना रह जाए उसका नाम ब्रह्म। एक किस विज्ञान के अधार पर चलता है यहां पर सर्वथा गनित विज्ञान के अधार पर नहीं चलता है। एक की बीजा वस्था एक की बीजा वस्था सर्वथा निर्विशेश नहीं हुआ। लेकिन वन मैनेस वन इसकल टो जीरो जब कर देंगे है एक गुण भी नहीं मैने सर्वथा निर्वून तो ब्रहम में लक्षन च ला गया। अब क्या हुआ आर्थ प्रितवी जल तेज वायू में गुण हुए नहीं नीचे से पांच चार तीन दो एक जिन में पांच गुण नहीं, चार गुण नहीं, तीन गुण नहीं, दो गुण नहीं, एक गुण भी व्यक्त ना हो, उसका नाम हो गया प्रकृति, प्रकृति अव्यक्त हो गई, अव्यक्त माने गुण जिसमें एक भी अभी व्यक्त ना ह होता है अव्यक्त अप्रकृति कारी है या प्रपंच कारी है प्रपंच हो गया व्यक्त प्रकृति हो गई अब्यक्त गीता में व्यक्तो व्यक्ताथ सनातन आठमाध्या, सनातन अव्यक्त परमात्मा, अव्यक्त प्रकृति और व्यक्त प्रपंच, तीन स्रेनी करेंगे क्या है, व्यक्तो व्यक्ताथ, और का प्रस्लेश, व्यक्तो व्यक्ताथ सनातन, एक व्यक्त, एक अव्यक्त, एक सनातन व्यक्त कोई अक्षर अव्यक्त कहते हैं, शिष्टी क्या है व्यक्त, प्रकृति क्या है अव्यक्त, दूसरी बात है, शक्ति, शक्ति का नाम है प्रकृति, ब्रह्म की शक्ति का नाम है प्रकृति, ब्रह्म शक्ति रेवा प्रकृति, कहा लिखा है, निरालंबो प्रिसन्द, शक्ति जो होती है वो दिखाई पड़ती है शक्ति कारियान मेया होती है क्या शक्ति के बारे में कारियान मेया शब्द का प्रयोग होता है कारिय के द्वारा कारण में रहने वाली शक्ति का अनुमान होता है शक्ति कभी प्रत्यक्ष दिश्टिगोचर नहीं होती पंचदसी कारविद्यारिन स्वामी जी ने उदारन दिया अंगार दाखता हुआ उसको छू लेंगे तो जलेंगे या नहीं दाह स्फोर्ट भी प्रत्यक्ष अनुमाव होगा और अंगार भी क्या है प्रत्यक्ष है लेकिन बीच में जलाने वाली शक्ति का अनुमान होगा या प्रत्यक्ष है वो अनुमान होगा शक्ति कारियान मेया होती है, इसलिए अव्यक्त होती है, कारी होते हैं, प्रत्यक्ष भी हो सकते हैं, शक्ति सदा ही कारियान मेया होती है, इतना होर्स पावर, यह पावर को देख करके या पावर के कारी को देख करके अनुमान हुआ है, इतना होर्स पावर जो कहते हैं, पांचो इंद्री में किसी इंद्री का विशय बना है, लिकने इतने पावर, इतने पावर, बोल्टेज यह सकत, तो शक्ती कारियानु में आ होती है, गुलाब के बीज में, बीज माने अंकुरोद पादिनी शक्ती संपन्पदार से, कांटे कुद्पन करने की शक्ती है, पाध को इन सब से विलक्षन, पत्तियों कुद्पन करने वाली शक्ती, उन से विलक्षन, पराग मकरन से युक्त, पुस्पों कुद्पन करने वाली शक्ती, ठीक है, लेकिन यह शक्ती में भेद है यानि, पराद से शक्तिर विवधाई श्वाभावी कि ज्ञान वलक क्रियाचा शangelता श्वत्रपनियशन, कार्य के भेद से कारण में रहने वाली दिविद शक्तियों का अनुमान होता है। अनुमान के द्वारा जो सिद्ध है या शास्त्र प्रमान के द्वारा ही सिद्ध है उसका नाम प्रक्रिति या व्यक्त है ठीक अत्रेमा भागवान अमुमुहन ना प्रेत्य संग्यास्ति इती परियन युद्य इस प्रकार शंका प्राप्त होने पर आचारी के व्याद से शुती ने स्वयम इस तद्य को फिर उद्भासित किया। हमारे पुझ्जगुर्देव इनको बहुत उचा तद्य बताया हुँआ। कि देखो, भगवान शंक्रचै ने लिखा है, जहाँ जहाँ उपनिश्दो में गुर्षिस्यादी का समवाद है पत्पत्नियादी का समवाद है वहाँ भगवान शंक्राचेर कहीं वेद पौर्शिय न सिद्ध हो जाएं इसलिए वहाँ पर लिखते हैं सुख पूरवक्त अथि को समझाने के लिए या अख्याई का है रामपुर के राम लाल ने पचीस रुप्य किलो रामदाना खरीद कर राम घाट में राम नवमी के दिन तीस रुप्य किलो रामदाना को बेचा अब बताओ उस विक्रेता को लाब हुआ या हानी हुई लाब हुआ तु कितने प्रसद हानी हुई तु कितने प्रसद अब यह जो गनित में लिखी हुई पंग्ती होगी इसमें वो राम लाल रामदाना राम घाट पचीस तीस से कोई मतलब है क्या इसका विप्राय है कि विद्यार्थी गनित में निपून हो जाए लेकिन बेदों में या उपनिश्दों में जो इस प्रकार का संबाद आता है अमुक के पुत्र अमुक अमुक के शिस अमुक वंस परमपरा का वर्णान आता है पुझ गुर्देव ने कहा वाइदिक उल्लेक क्यंसार घटना घटती है घटना का अनगमन वेद नहीं करती है बहुत उची चीज़ है वाइदिक घटना अख्याईका क्यंसार घटना घट जाती है वाइदिक शब्दों में ऐसी चंता है घटना का अनगमन वेद नहीं करते हैं राम जी का प्राकर्ठिवा हो तब राम जी का नाम वेदों में दिया गया हो ऐसा नहीं वाइदिक संबाद वंश परमपरा आजी का अनगमन इतियास करते हैं वैदिक शब्द कमसार घटना घट जाती है, घटना कमसार वेदों की सम्रचना नहीं होती। इसलिए यागिवल की जी ने जो कुछ कहा, भगवान शंक्राचेर ने है, यागिवल की जी के वचन के लिए सुत्यार्थांतरस्यदर्शितत्वात, सुति के द्वारा। आगिवल की वचन करके, मेट्रे वचन करके प्रस्नोत आतर का क्रम चलाती है। इसलिए यागिवल की जी जी ने कहा, तो सुति ने कहा, मेट्रे जी ने पूछा, तो सुति ने पूछा। सुख पूर्वक्स दार्षनिक तत्थ को समझने के लिए अख्याईका का उप्योग किया जाता है वेदोबन। अगर वो अख्याईका ना हो तो मेरी दुर्दसा जैसे मानते लोग वैसे हो जाए। मेरी दुर्दसा जैसे मेरी कोई पुष्टा पूरी पढ़ता ही नहीं पराया। केवल जैमंत में जी थे। अब कुंति उस्तुति वो कहा था अश्याम अश्रम दिन है कि मैंने तीन बार मिमाले में रहके पढ़ा वलग बार। कारण क्या है अब गीता मैं संभाद दाल में नमक के समान को जनक की त्यादी का जनकाद है दाल में नमक के समान तो गीता कठिन है या नहीं कठिन है। केवल सिद्धान्त का निरूपन करेंगे, द्रिष्टामत आजी नहीं देंगे, तो विशय जटिल होगा यह नहीं। महाभारत का मूल स्वरूप 24,000 श्लोकों का है। अख्याई का इतियास रहित। बहुत कठिन है। वेदव्याजी ने पहले 24,000 श्लोकों में महाभारत लिखा। देकिनों इतना कठिन केवल सिद्धान्त भाग उसको फेलाकर एक लाग कर दिया। शत्साहस्त्री सम्हिता। आजकल जो 100,000 वाली उस तक एक लाग श्लोकों वाला महाभारत है। उसमें मूल 24,000 विद्यमान है। एक बार दसमें अध्याय गीता पर हमने लिखा सनातन देव जी मुनिलाल गुप्त। जिन्होंने शांकर भास उपनिस्दों का अनवाज किया है। गीता पर इसे प्रकासित है। उनके सन्यास का नम सनातन देव। पूर्वास्रम का नाम था उनका मुनिलाल गुप्त। उनको देखने के लिए द्याव हमको बहुत मान देव। तो उनको बहुत अच्छी टिपणी की। क्या टिपणी की मालुम है? आपका लेख परा। परते जाओ भूलते जाओं। उस समय टिपणी की थी, छह अठथ थर बहे। परते जाओ भूलते जाओं। क्या, कुछ पल्ले नहीं पर्णा। तो उन्होंन हमारा दामे रख दिया, इनकी बात सुनते जाओ, भूलते जाओ, इनका लेक पढ़ते जाओ, भूलते जाओ, वो क्या है, अगर सिध्धामते सिध्धामत बोलेंगे, बीच में के दिश्टामत आजी नहीं देंगे, तो सब की काथा यही होगी, पढ़ते जाओ, भूलते जाओ, सुनते जाओ, भूलते जाओ, इसलिए यहाँ पर, या गिवल किजी के व्याज से सुति निर्शुयम का, सुत्यार थंतरस्य धर्शितत्वात शुत्यार तरस्य दर्शितत्वात नवा αляются हम वो हम, अरि हो मैत्याई में तुमारे तर्दय में मोह का अधान नहीं कर रहा, मोहप्रण कोई वचन का विद्ञास नहीं कर रहा, अभिनासी वा अरे अयम आत्मा अनुच्छित धर्मा या जो आत्म तत्व है अभिनासी है इसका नास नहीं होता अनुच्छित धर्मा बास्तव में इसका कुछ बाल बांका नहीं होता इसका उच्छेद नहीं होता कोई सावयब पदार्च नहीं है किसी अम्स में विलुप्त हो जाए जो केट्यों अक्षत बना रह था मत्रा संसर्ग स्त्वस्य भवती लेकिन होता क्या है कल्पित संसर्ग के कारण इसमें विशेस्ता की प्राप्ती होती है कल्पित संसर्ग, असंगों नहीं सज्जते, असंगों हियां पूरुसा है, असंग है स्वरूप से, तिसका असंग तो ही नहीं सकता है, लेकिन तादात्मियां पत्ति, तुलसी दाजी ने उधारन दिया, बंध्यो कीर मरकट की नहीं, मरकट की नहीं, मरकक बंध्यो कीर मरकट की नहीं, मरकट माने बंध्यो का मुक ऐसा रखो, जिसमें बंध्यो का हाथ तो घुस जाए, घरे में चना है, उसको ले लेने पर मुठी बांदने पर निकाल ना सके, और लोब के कारण चना छोर भी ना सके तो बंदर को फसाने वाले क्या करते हैं ऐसे घरे बना के रखते हैं जिसमें बंदर खाली हा तो ऐसे कर दे और चना वो पहले देखता है आँखों से फिर जब चना निकालता तो मुठी बनी रहती है मुठी बनी रहती है लोब छोरता नहीं के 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 करता खिषता है एक चना छोर दे रूचोर नहीं सकता है बस इतने मा करके बंदर को फसाने वाले फसा लेते हैं तो मिध्या बंदान है या सत्मुत ऐसे तोता को भी यूँँ करके वहां तक ले जाते हैं शरी अंतमें वह आके बैठता है अब वह आईसे मशीन डार उसको ऐसे ऐसे करके ऐसे आदकल होता नहीं इतना मरे डंडा लेके घोमरें फैला भी आदकल एक हाथ के शाता ले लो घुमा दो तो तीन फिट के बंद जाए ऐसे वह अपने पास लिया आते हैं तोता क्या क्या करता रहता है उसे यह पालम तो फसे कहा हो बंद कहा हो एकनो उसको लगता बंद गया तो जैसे तोर्टे को मिठ्या बंधन की प्राप्ति होती है कीर जैसे बंदर को मिठ्या बंधन की प्राप्ति होती है वैसे ही जीव को मिठ्या बंधन की प्राप्ति है ऐसा यह ही का अरे आया मात्मान मात्रा से केवल विशेस का केवल संसर्ग होता है, भोगता तो ही नहीं पाता, बताया था, ऐसे ही, और व्यावारिक धरातल पर भी अमारा ग्रंथ है, सबसे पहला, अध्यात्मरास, कुछ गुर्देवाजी से पढ़ना शुरू नहीं किया था, तब का वो ग्रंथ है, पहला संसकरन जब में लिखने लगा, तो कोई चीज उसमें महाराज से पढ़ने के बाद, कोई चीज उसमें घटाने के जड़त नहीं पर, महाराज नहीं रखा था, उनकी यात्रा में भी हमने जेखा कि उनके पास है, अध्यात्मरास से, उसमें हमने शुरू किया, पहला लेख भागवान के पास है, सन बात्तर में लिखा था, विरिंदा बने, हमारे आपके लाखों करोरों अर्वों जन हो चुके, स्वरूप महिमा के बाल पर, कितने आसकती पूर्वक उन उन शरीरें को, प्रिष्टेदारों को, नातेदारों को पकड़ा लगता था, इ इसका नमे स्वरूप वैभव, कितने भी आसकत हो जाओ पत्री में, पुत्र में, बेटे में, धन में, प्रकृती क्या करती है मालूम है, स्वरूप वैभव के बाल पर, जीव को जोकेटियों असंगे रख लेती है, हम उदारन देते हैं, मान लिजए अभी हम बैठे हैं, आप बैठे हैं, कोई दिव दिश्टी, दिव चक्छु हमको दे दे, एक हजार शरीर का दर्सन हो, जीवित, मुर्दे नहीं, उसमें कोई चीते का, कोई व्याबर का, कोई चमेली का, कोई चंपा का, कोई उल्लू का, कोई उर्वसी का, कोई चुचंदर का, ऐसे, कोई तिलोत्तमा का, कोई रंभा का, कोई गंडर का, कोई देवराजिंदर का, कोई शेर, बबबर, चीता का, कोई शरभ का, कोई गधा का, उट का, कववा का, तोता का, इतने में कोई बाग, उनी शरीर में, एक ब्याग्र, वो बाद में पता चले दिव दिश्टी के बल पर एक जन्म पहले में यह था, यह मेरे ही सब शरीर हैं, दूसरे जन्म पहले में यह था, तीसरे जन्म में तो आश्चरी होगा यह नहीं। लेकिन जिस जिस शरीर में थे, उस शरीर को कितना जकर के पकड़ा था, और इस तेदार नातेदार, फिर एक बार भी नोज किया मेरे बड़े भाई के बड़े भाई में, नहीं मेरे भाई हुए न फिर, कि तुमारी साधी करवाद हैं, बच्चे थे, तो आपने का ना, क्यों मैंने का, पत्नी इतनी सुंदरी होगी, कि मैं बाहर जाओंगा, तो बाहर से ताला लगा दूंगा, तो उन्होंने का, बाबाबने का लक्षण है, यह नहीं ग्रस्माएगा, तो लगता कि पत्नी को कोई देख न ले, इतना आसत, बेटे के बिना जीवित नहीं रहूंगा, दन के बिना जीवित नहीं रहूंगा, कुछ भी बच्ता है क्या, कि अन्हें जन्म की अलाखों पत्नी आ हो गई, लाखों की पत्नी आ हो गए होंगे, बहुत लोग, कुछ भी नहीं बच्ता, यह सौरूप वैभाव, इसी को हम कहते हैं, इदमताशपद को मम्ताशपद, मम मंतासपद को अहमतासपद, मंतासपद, मंतासपद को इदमतासपद, बनाने की फेक्टरी चलती है, तारखाना, मालूम है पपुजी, और ब्रह्मा विष्ण महत्ती नहें, तस्मा वाले एक दो बिदा तस्मा, सुनो, यमना जी की धारा बह रही है, या गंगा जी, अब हमारे लिए क्या है, इदम या दिर्शिट, लेकिन वो जो यह लोटा है, जब तक दुकान में, जहां से खरीदा गया, दुकान में था, तो इदम था या नहीं, अजकल मं हो गया, मेरा लोटा, पहले ही इदम था, अब हो गया, इसमें ममता उलर गई, मेरा लोटा, ठीक है, लोटा में ममत वे, कमंडल में ममत वे, यमना जी में इदम भाव है, यह, यमना की धारा दिस से, ना वो हमतास्पद हैं, ना ममतास्पद हैं, अब लोटे में यमना जी भढ़ दिया, अब यमना जल में ममता आ गई, यानि मेरा जल, फेट में पी लिया, अम्में बन गया, देखते देखते इदम को मम, मम को अहम, इतने में भगवान न करें, लगसंका का बिग लग गया, तो दूर जाकर गंदा नाला के पास मुट्र का त्याग कर दिया, अब अपने मुट्र में जितना राग होता है, दूसे कि मूत्र से परहेज, मुरारजी देशाही तो अपना मूत्र पीते थे, हमारे पुझ गुर्देव ने प्रयाग के प्रेप्चन में कहा, मूत्र पीने वाले प्रधान मंत्री से तुम लोग क्या असा रखते हो, गोद्मूत्र पीवे यह भूई नहीं, अकल का दुस्मन, मूत्र पीता रानी होगा तो क्या होगा मराय ने कहता है, स्वाम्भू पान, तो क्या हुआए अपने मूत्र में फिर क्या हुआ, अंदर जाब, मूत्राम से था तो अहम, बाहर निकला तो मं, देखते-देखते गंडा डाले में, चलाकर 10 मीटर, 20 मीटर चला गया तो फिर चलता रहता है क्या बाल जब तक सर में है तब तक हम मेरा बाल मम निकल आया तो इधम उसमें भी थोड़ा राग होता है मेरा बाल अंत में क्या हुआ ये फेक्ट्री पर देखिए इधम मम मम अहम अहम काल अंतर में मम मम भी बहते बहते इधम यह फेप्टी टलती रहती है जीव, जोंके टिवासंग बना रहता है, तो स्वरूप वबयभव के बल पर भले ही हम, कितना भी रागानमित हों, प्रकृति किसी बस्तू को पकर के रखने देती है क्या, नहीं रखने देती है, यह स्वरूप वबयभव है, यह सब थोरा इधर सुना देते हैं, ताकि बात जम जाए, अब क्या कहा, यह तो दुख्तम भवती, इन सब का लभव लवाव सारामस्या होता है, कूटस्थ नित्य एवायम विज्ञान घन आत्मा, नास्यो छेदव प्रसंगोस्ति, कूटस्थ नित्य, शब्द का प्रियोग भगवान शंक्त आत्मा का वर्णन समयना चाहिए, यह जो आत्मतत्त्व है, कूटस्थ नित्य है, निर्विकार, कूटवत, कूटवत, स्थित, निर्विकार स्थित है विज्यान घन है या विज्यान घन सेंधव घन जैसे कहते हैं विज्यान घन है आत्मा cartmai गणी भूत विज्यान है विज्यान स्वरूप ही है नास्य उच्छेद प्रसंगोस्ति इसके उच्छेद का कोई प्रस्थी नहीं उठता कोई चिला करके मैं नहीं रह गया तो अभी रहना से दोगा या नहीं रहना अरे मैं तो मार दिया गया तो अभी जीवित सिद्ध होगा या नहीं यह है रामबरोस्य जी के पत्नी गई वहां उरियावादी के आँ वहां तो बैठा के भोजन के वल बंडारे में होता था परोस्के चार रोटी दो जो भी रोटी बट गई थी अवो ठी थी वो बरेली की मैं तो अब मैं तो ऊपर था यह कटो डाल लेके ठाली लेकर मारी गई आत भूखई मरना है जीवित व्यक्ति की बानी है यह मरे हूए व्यक्ति की शांदीत यह यह कुटस्थ नित्या इसका नास संभव ही नहीं है जितने भी नास है उन सबका साक्षी अरिष्थान है मैं म पर गया कोई का है, तो अभी जीवित से दोगा या नहीं, अमृत्यू का भी साक्षी से दोगा या नहीं, अज़ा सुन्य ही है, आत्मृत्त तो नहीं है, ऐसा कहो तो सुनी का साक्षी से दोगा या सुनी से दोगा है, सुनी की सिद्धी किस से होगी, सुनी से होगी क्या, भाव कि सिद्धी किस्ते हो गया, भाव से हो गी क्या? अविद्या कृत है अविद्या कहने इनमें अभिनिवेश के कारण ही मिध्या अभिनिवेश के कारण ही बंधन की प्राप्ति होती है। अब विद्या के द्वारा क्या होता है अपने मौलिक कुटस्थ नित्यस्वरूप का बोध हो जाता है तो अंत में दास कवीरा जतनते और ही जनकियों के त्यों धर दिनी चदरिया मतलब बाद में पता चलता है कि कोई भी रही असंग के असंग रिश्यों ने कहा किन से द्रोणा चैर जी से पंद्रह में दिन के युद्ध में कहांग या रिश्यों ने हम स्पंख्षी का रूपदारन करके कहा युद्ध भूमी में आप भरद्वाज रिश्य के अवतार हैं कौन द्रोणा चैर ब्रहमन हैं आप छत्री नहीं हैं और हम रिशी लोग हम पक्षी का रूपदारन करके आपको सचेद कर दे आए हैं आप ब्रह्मलों ची ढंग से शरीर छोड़िये आपकी मृत्यू का समय आ गया है द्रोणाचार से का पिर द्रोणाचार जी थाफदान हो गए इधार पांडवों ने क्या किया था उन तक वाण आदी पहुंचानी के सारे रास्ते बंद कर दिये थी वो तो अरजुन की छमता थी ना उसके तूनीर में जो भी वाण से अक्षय थे लेकिन और के तो सब और से घेर लिया था और अस्वत्थामा फता थोड़ा नमक मिट में लाके जूट भी बोल दिया यूदिश्टे जिन है लेकिन वहां आता है एक लवता बेटा बहुत राग कहां का अस्वत्थामा कहां का दुर्योधन कुछ भी रही बस दनुश्वान सोर के रट पर ही बैठ गए पदमासन से और अपने मौलिक स्वरुप का चुंतन करते वे देहत्या कर दिया यह द्रोणा चार्जी ने रट पर समाधिश्ट होकर देहत्या किया इसका अर्थ क्या होता है इसका अर्थ यह होता है कितना भी बेटे बेटी अपने शरीर में राग हो व्यक्ति समभल जाए तो बस सब के सब खतम इसलिए यह जो आत्मुतत्वया संग है अविध्यक राग को पाल करके कितना भी आसकती दिखावें कुछ साथ नहीं जाना अंत में वो राग भी समाप्त हो जाता है इस चीज़ को समय लेको ही तो वर्तमान में भी जो अमुक अमुक में राग है उसका भी निवारन हो जाता है और अंत में क्या निकलता है कामना का मूल क्या है जी? अज्ञान अकामना की सिद्धि का रहुत क्या है? हमको चाहिए क्या संसार से? चाहिए क्या संसार से, जो चाहिए उताम ही है, हमको चाहिए मृत्यू रहत जीवन, हम तो अम्रिता स्वरूप हैं, हमको चाहिए अखंड बोध, हम तो चिदरूप हैं, हमको चाहिए आनन्द, हम तो आनन्दा स्वरूप ही हैं, समसार में जो मुह मारते हैं सत्ता चित्ता प्रिता बटोडने के लिए वो तो वह है ही नहीं जिसको जिसकी इच्छा से समसार को बटोडते हैं उस समसार में है नहीं अब वही अपना स्वरूप ही है तो अपने स्वरूप जब दिन की गली में रोस्री है बाजार में जाके क्या जांके एक महात्मा थे और रहिवार के दिन तिव्यय कोलेज दिली में करॉल वाग में बहुत बर आजमल खाँ पार्क था उसमें एक कचनार का वाग भी था, वहां वो महत्मा आ जाते, इनी की तरह थे, इनी की तरह थे, आयू इन से बरी रही होगी, पांसात उनके साथ, छोटे मोटे दुकान वाले रेववार के दिन आ जाते, वो सिनेमा का गीत बहुत मिश्कपट बहुत से गाते, आर द्यात्मि से जब दिल की गली में रोश्नी है वाजर में जाकर क्या देख्याँ। मैं किसी का प्य incentives यहां नहीं था, लिकिन रहवार के दिन उनके व्यक्तिनाचते पूर फो अच्छे पहत्पा रहे होंगे। जब दिल के गली में для बाजर में जाकर क्या देख्य है। मैं आत्मा स्वप्रकास है, चाल पाल बाहर क्या है, बाद में मैं बाबा हुआ, तो मैं पूजी स्वामिय खर्णाज मुराज के हां वेदान प्रप्चन कर रहा था, उधर जहां आए रहे हैं कुवा का था न रूप, चबूते पर बैठके मेरा प्रप्चन सुन थे, तो मैंन सुन आए विटिति के मालूम पढ़ाता हैं ति आप से चाहिए वहां हम को सारी कामनाओ का विलोप हो जाता हैं, मृत्यु रहित जीवन चाहिए हूं, मृत्यु नजय है हम जढता अग्यता से रहित, ज्ञान चाहिए हह स्वयां है प्रूतिकौतु है। ना द्वन्द की पहुंच है, ना दुख की पहुंच है, केवल इनके बीज की पहुंच है, वो बीज भी तत्व ज्यान से घुन जाए, आत्म तत्व स्वता सच्चित आनन्द स्वरूप है, जब आत्म ही सच्चित आनन्द है, तो बाजार में जाके क्या जाके हर-हर मागे। झाल झाल